Good morning children, today from your GK book, we read about seven wonders of the world, chapter number 14. There are many beautiful things in the world, इस इस अंसार में बहुत सारी सुन्दर चिज़े हैं, while it is not easy to rank all the incredible things on this planet, यह easy नहीं है कि इस प्लैनेट पे, कि हम उनको rank दे, इतनी सुन्दर सुन्दर चिज़ों को, हम कोई position दे, some have managed to create a list of the seven best, किसी ने manage करके यह seven best चीज़े निकाली हैं इस वर्ड में से, अब हम वो पढ़ेंगे, first है, Chris the Redeemer, यह है, Chris the Redeemer, यह जो Chris the Redeemer है, वो कहां पे है, कहां पे है, बनाया हुआ है, ब्राजिल में, इस अ 125 फीट टाल सैचू, प्लेस ओन दी टॉप ओफ दी, कॉर्क वर्डा माउंटेन, यह 125 फीट लंबा है, और वो कहां पे बना हुआ है, माउंटेन पे, कौन से माउंटेन, कॉर्क वर्डा माउंटेन के, 150 फीट लंबा बनाया गया, इट वाज इनागुरेट इन 1931, और इस लोकेटिट 700 मिटर अबव दी सी लेवल, यह पहले कब बनाया गया था, 1931 पे, और इसके, 700 मिटर अपर बनाया गया था, सी लेवल से, सेकिन है, ताज महल, यह है, ताज महल, ताज महल is located in आगरा, in इंडिया, ताज महल कहां पे बना हुआ है, आगरा में, कहां, इंडिया में है, आगरा, वहां पे ताज महल बनाया गया, इट वाज बिल्ट बाइ मुगल एंपरर शाह, जहां, इन दी मैमरी ओफिस सेकंड वाइफ, मुमताज महल, यह किस ने बनाया था, मुगल, मतलब राजा था, उसका नाम था, शाह जाह, शाह जाह ने अपनी सेकंड वाइफ की याद में बनाया था, जिनका नाम था, मुमता टाज महल, इट इस मेड़ पोफ वाइट मार्बल, यह किस से बना हुआ है, वाइट मार्बल से, वाइट पत्थर से, ताज महल इस वन ओफ द यूनिवर्सल एडमायर, मास्टरपीस ओव दी वर्ड हैरिटेज, यह संसार का मास्टरपीस माना गया है, अग है, चीचे निट इटजा, दा आर्चियोलोजिकल साइट इस लोकेटि इन दमर्ट मूनिस्पैलिटी ओ टीनिंड इन मैक्सिको, यह मैक्सिको में सबसे घूमने वली फेमस जगा है, क्योंकि यहां पे बहुत ज़्यादा लोग घूमने आते है, अगर जो कोई मैक्सिको में जाता है, तो ची यहां पे देखने, एन एस्टिमेटिन 1.2 मिलियन टूरिस वीजिट दी र्यून्स एवरी इयर, इस खंडर को देखने, र्यून्स मैं आपको बताया था, खंडर होता है, इस खंडर को देखने, हर साल 1.2 मिलियन टूरिस आते हैं, अब हम पढ़ेंगे, पैटरा, यह है, प पैटरा के साथ तिसे रोज सिटी भी काया जाता है, क्योंकि इसके पत्थर जो है, वो पिंग कलर के थे और स्टोन, इडिस फेमर फोर इट्स रोक कट आर्चिलोजी और वाटर चैनल सिस्टम, यह अपनी पत्थर की कलाकारी और पानी चैनल, वाटर चैनल के लिए फेमस है है, अब हम पढ़ेंगे, मूचू प्यू, मूचू प्यू, मूचू प्यू प्यू is located 2413 मीटर अबव दी सी लेवल इन पीरू, मूचू पीरू, is often mistakenly referred to the lord city of the annex, मूचू प्यू, कितने मीटर अबव है, मतलब कितने मीटर पानी से उपर है, 2430 मीटर सी लेवल, मतलब पानी ह जो मुंदर होगा उस से उपर बनाया गया हुआ है पहाड है वह इसको हम क्या वो किसले बोलते हैं लोग सिटी ऑव दी इनक्स अब हम पढ़ेंगे लोग जीम क्लोजियम is situated in the center of the city रोम इटली क्लोजियम जो है वो सेंटर में बनाया गया है किस सिटी के रोम की इटली के रोम है उस रोम सिटी के अंदर सेंटर में है क्लोजियम इट इस बिल्ट ओफ कंक्रीट एंड स्टोन और वास्ट लार्जज़ अंफिटेटर ओफ दरोमन इएंपायर यह जो किस से बना गया है कॉंक्रीट की स्टोन पत्थर से बनाया गया है और यह रोमन इंपायर का सबसे बड़ा खंडर है इट इस एस्टिबेटी दैट दा क्लोजियम कुड होड बिट्विन फिफ्टी थाउजन एंड एटी थाउजन सब्टेक्ट यह अनुमाल लगाया जाता है कि क्लोजियम पचास हजार से अच्छी असी हजार अपने दर्शक को प्रिजा सकता है दे ग्रेट वाल ओफ चाइना लास्ट है सेवन वंडर दे ग्रेट वाल ओफ चाइना वास बिल्ट तो प्रोटेक्ट दा चाइनीज एंपायर वह चाइनीज एंपायर को बचाने के लिए ग्रेट वाल ओफ चाइना बनाए गई थी दा फेमस वाल वास बिल्ट बाइ फ़र्स एम्परर ओव चाइना यह जो फेमस वोल फाल ग्रेट वॉल ओफ चाइना यह किस ने बिल्ट की थी उनके पहले राजाने चाइना के पहले राजाने कुईञ शी यूंग the majority of the exciting wall from the mean density the wall is maximum 9.1 meter it means 30 feet wide यह जो वाल है 30 feet लंबी है चोड़ी है and it is about the same color as the soil surrounding it यह सेम ऐसे color की जैसे आसपस उसकी मिट्टी है great wall of china यह है great wall of china यह है चाइना में thank you have a nice day